स्वागत है आपका अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल TANWEER SIR पर। आप सभी का मेरा प्यार भरा नमस्कार मेरे प्रिय साथियों। आज SST का रिवीजन वाला सेट सात है और रिवीजन का यह आखिरी सेट है, यानी कि SST से। इसमें भी हम लोग कुल 20 प्रश्न पढ़ेंगे, करेंगे। चलिए क्वेश्चन देखते हैं भाई, क्वेश्चन क्या कहता है। लेकिन मैं हमेशा की तरह आप लोगों से फिर रिक्वेस्ट करूंगा, आप लोगों को याद दिलाऊंगा यहाँ पर कि भाई हमारे चैनल पर आप आज पहली बार आए हैं या पहले आ चुके हैं लेकिन अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे दोस्त एक सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन पे प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर करना नहीं भूलिएगा। चलिए जो है हम अपना क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर पहला नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। पहला नंबर क्वेश्चन है, प्रथम पंचवर्षीय योजना कब से शुरू हुआ? प्रथम पंचवर्षीय योजना कब से शुरू हुआ? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू हुआ। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। Option number B is the right answer, उन्नीस सौ इक्यावन। अब प्रथम पंचवर्षीय योजना पर थोड़ा सा यहाँ पर प्रकाश डालना चाहिए, तो चलिए मैं प्रकाश डाल देता हूं भाई कि प्रथम पंचवर्षीय योजना आखिर क्या थी, इस पर चर्चा कैसे किया जाएगा। तो इसमें आता है कि पहली पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य देश का कृषि विकास था, दूसरी योजना का उद्देश्य देश का औद्योगिक विकास था और तीसरी योजना का उद्देश्य देश के अर्थव्यवस्था को स्वतंत्र बनाना था और चौथी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य विकास के साथ स्थिरता और आत्मनिर्भरता की उपलब्धि प्राप्त करना था। इस पंचवर्षीय योजना के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे और गुलजारी लाल नंदा उपाध्यक्ष थे। ध्यान देंगे, पंचवर्षीय योजना के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे और गुलजारी लाल नंदा उपाध्यक्ष थे। प्रथम पंचवर्षीय योजना का आदर्श वाक्य कृषि का विकास था और इसका उद्देश्य राष्ट्र के विभाजन, द्वितीय विश्व युद्ध के कारण उत्पन्न विभिन्न समस्याओं का समाधान करना था और वह उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू हुआ। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, दो नंबर क्वेश्चन कहता है कि पूर्व मध्य रेलवे का क्षेत्रीय मुख्यालय कहाँ है? पूर्व मध्य रेलवे का क्षेत्रीय मुख्यालय कहाँ है? भाई क्षेत्रीय की बात की जा रही है और हम सभी बिहार से हैं तो बिहार के ही बारे में ये क्वेश्चन है, इसलिए पूर्व मध्य रेलवे का क्षेत्रीय मुख्यालय, तो हम अपना क्षेत्रीय मुख्यालय देखेंगे, यहाँ चुनेंगे और ऑप्शन देखते हैं भाई। ए कहता है हाजीपुर, बी है कलकत्ता, सी है पटना और डी है केरल। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा।
Option number A is the right answer. पूर्व मध्य रेलवे का क्षेत्रीय मुख्यालय हाजीपुर है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number three. Three number question कहता है, राजनीतिक दलों का गठन सर्वप्रथम किस देश में हुआ? राजनीतिक दलों का गठन सबसे पहले किस देश में हुआ? तो वह ब्रिटेन था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Option number A is the right answer, Britain. राजनीतिक दलों का गठन सबसे पहले सर्वप्रथम ब्रिटेन में हुआ। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number four. Four number question कहता है, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था। चलिए ऑप्शन है ए इंग्लैंड, बी है जर्मनी, सी है इटली, डी है रूस। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा, इसलिए कि कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number five. Five number question कहता है, जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? भाई वह 1919 में हुआ था और अप्रैल में हुआ था। लेकिन वह कौन सा अप्रैल था भाई, किस तारीख को जो है हुआ था अप्रैल में? तो वह 13 तारीख था, यानी 13 अप्रैल 1919। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। Option number C is the right answer. 13 April 1919 Jallianwala Bagh हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छह। छह नंबर क्वेश्चन कहता है, विश्व में सर्वप्रथम यानी सबसे पहले मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई? मुद्रण मतलब मुद्रा, रुपया, पैसा। तो विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ हुई? तो वह चीन में हुआ था, चीन में हुई। तो ऑप्शन है भारत, बी है जापान, सी है चीन, डी है अमेरिका। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी चीन, विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत चीन में हुई। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात। सात नंबर क्वेश्चन कहता है, लंदन में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा कब लागू हुई? लंदन में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा कब लागू हुई? तो ऑप्शन ए देखते हैं अठारह सौ सत्तर साठ, ऑप्शन बी कहता है 1960, ऑप्शन सी है 1870, ऑप्शन डी है 1970। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। Option number C is the right answer, 1870। London में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा 1870 में लागू हुई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ। आठ नंबर क्वेश्चन कहता है, भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था?
भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था? ऑप्शन ए है कलपक्कम, ऑप्शन बी है नरोरा, ऑप्शन सी है राणा प्रताप सागर, ऑप्शन डी है तारापुर। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। Option number D is the right answer, Tarapur. Bharat के तारापुर जो स्थान है उसी तारापुर में पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था, तारापुर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, नौ नंबर क्वेश्चन कहता है निम्न में से कौन सा जानवर केवल भारत में ही पाया जाता है? ध्यान देंगे जरा सा, यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है। निम्न में से कौन सा जानवर केवल भारत में ही पाया जाता है? ये केवल यहाँ शब्द नहीं होना चाहिए और ही भी नहीं होना चाहिए, यहाँ सीधे क्वेश्चन में होना चाहिए निम्न में से कौन सा जानवर भारत में भी पाया जाता है। चलिए ऑप्शन देखते हैं भाई, घड़ियाल, B dolphin, C whale, D कछुआ। तो यहाँ पे भारत में स्पेशल जो है डॉल्फिन है। Option number B, option number B is the right answer के भारत में डॉल्फिन पाया जाता है। अब ये जो है डॉल्फिन भारत के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों मशहूर हो गया भाई, काहे ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो गया डॉल्फिन के लिए, तो जरा सा ध्यान देंगे यहाँ पर। डॉल्फिन भारत, बांग्लादेश, नेपाल तथा पाकिस्तान में भी पाई जाती है। ये मुख्यतः गंगा नदी में तथा सिंधु नदी, जो पाकिस्तान के सिंधु नदी में पाई जाती है। अब गंगा नदी में जो है, भारत में गंगा नदी में डॉल्फिन पाई जाती है, इसलिए यहाँ पे क्वेश्चन दे दिया गया कि निम्न में से कौन सा जानवर केवल भारत में ही पाई जाती है, क्योंकि गंगा नदी में जो है यह पाया जाना इस बहुत बड़ी बात है। अब इसीलिए जो है केंद्र सरकार ने 18 मई 2009 को, याद रखने वाली बात है कि केंद्र सरकार ने 18 मई 2009 को गंगा डॉल्फिन को, अब गंगा डॉल्फिन कहने का मतलब ये हुआ कि गंगा में पाई जाती है इसलिए गंगा डॉल्फिन नाम दे दिया गया। तो गंगा डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया। भाई गंगा डॉल्फिन जो है भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है और यह कब घोषित किया गया, तो यानी केंद्र सरकार ने कब घोषित किया, तो 18 मई 2009 को गंगा डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, दस नंबर क्वेश्चन कहता है बिहार की पहली रेल लाइन निम्न में से कौन थी? तो बिहार की पहली rail line East India railway थी। ऑप्शन ए है Martin light railway, option B है East India railway, option C है भारतीय रेल, ऑप्शन डी है बिहार रेल सेवा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी।
ईस्ट इंडिया रेलवे, बिहार की पहली rail line East India railway थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह नंबर क्वेश्चन कहता है बिहार में सबसे प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो है। बिहार में सबसे प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग कौन है भाई? तो बिहार में सबसे प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो है। यह किसके नाम से प्रसिद्ध है? तो वह शेर शाह शेर शाह सूरी मार्ग के नाम से प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, Sher Shah Suri. Option number A is the right answer, Sher Shah Suri मार्ग बिहार में सबसे प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो है और वह किस नाम से प्रसिद्ध है भाई? तो शेरशाह सूरी मार्ग के नाम से प्रसिद्ध है। यानी शेरशाह सूरी मार्ग जो है उसको राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो कहा जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह नंबर क्वेश्चन कहता है भारतीय रेलवे को कितने क्षेत्रों में बांटा गया है? तो भारतीय रेलवे को सोलह क्षेत्रों में बांटा गया है। ऑप्शन नंबर से सी इसका सही आंसर होगा सी सोलह। भारतीय रेलवे को सोलह क्षेत्रों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन कहता है जीडीपी का विस्तारित रूप बताइए, यानी जीडीपी का फुल फॉर्म क्या है? तो देखते हैं भाई, ऑप्शन ए है gross development programme, option B है gross domestic product, option C है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोग्राम। तो option number B, option number B इसका सही आंसर हो जाएगा, option number B gross domestic product GDP का विस्तारित रूप है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह नंबर क्वेश्चन कहता है डब्ल्यू टी ओ, क्या डब्ल्यू टी ओ का विस्तारित रूप यानी डब्ल्यू टी ओ का फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन ए है world trade organisation, option B है world tribe organisation, option C है दोनों, ऑप्शन डी है कोई नहीं, तो दोनों तो हो ही नहीं सकता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, option number A, option number A is the right answer. World Trade Organization W T O का विस्तारित रूप है यानी फुल फॉर्म है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह नंबर क्वेश्चन कहता है निम्न में से कौन मानव जनित आपदा नहीं है? ध्यान दीजिए यहाँ आपदा नहीं है, मानव जनित आपदा नहीं है, मतलब मनुष्य मनुष्यों के द्वारा उत्पन्न किया हुआ आपदा नहीं है। इसमें से कौन ऐसा आपदा है? तो ऑप्शन ए देखते हैं भाई, सांप्रदायिक दंगा। तो सांप्रदायिक दंगा जितने भी दंगे होते हैं वह मनुष्यों के द्वारा उत्पन्न किया हुआ दंगा होता है, इसलिए यह मानव जनित आपदा हो जाएगा।
ऑप्शन बी है आतंकवाद, तो आतंकवाद भी मनुष्यों के द्वारा उत्पन्न किया हुआ आपदा है। ऑप्शन सी है रेल दुर्घटना, तो यह भी मनुष्यों के द्वारा उत्पन्न ही आपदा है। ऑप्शन डी है कोई नहीं, तो इसमें तो तीनों मनुष्यों के द्वारा मानव जनित आपदा ही है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे नहीं है पूछ रहा है, तो इसमें कोई ऐसा नहीं है कि जो नहीं है, सब मानव द्वारा उत्पन्न आपदा है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है भारत में वित्तीय वर्ष होता है, भारत में वित्तीय वर्ष कब से कब तक होता है, वह क्या होता है? तो ऑप्शन ए देखते हैं एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक, ऑप्शन बी है एक जुलाई से तीस जून तक, ऑप्शन सी है एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक, ऑप्शन डी है एक सितंबर से इकतीस अगस्त तक। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, option number C, option number C is the right answer. एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक भारत में वित्तीय वर्ष होता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह नंबर क्वेश्चन कहता है सोने के आभूषण की शुद्धता की पहचान किस चिन्ह से की जाती है? सोने का जो आभूषण बनता है, गहना बनता है, उसकी शुद्धता की पहचान आप किससे करेंगे, यानी किस चिन्ह से, किस निशान से की जाती है? ऑप्शन ए है ट्रेडमार्क, ऑप्शन बी है हॉलमार्क, ऑप्शन सी है एग मार्क, ऑप्शन डी है उल मार्क। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा hallmark. Option number B is the right answer, hallmark. सोने के आभूषण की शुद्धता की पहचान हॉलमार्क से की जाती है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह नंबर क्वेश्चन कहता है हिंदी चीन पहुँचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? हिंदी चीन पहुँचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? तो ऑप्शन नंबर ए है अंग्रेज, ऑप्शन बी है फ्रांसीसी, ऑप्शन सी है पुर्तगाली, ऑप्शन डी है डच। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, option number C is the right answer, पुर्तगाली। हिंदी चीन पहुँचने वाले प्रथम व्यापारी पुर्तगाली थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस नंबर क्वेश्चन कहता है रंपा विद्रोह कब हुआ? रंपा विद्रोह जो हुआ वह 1916 में हुआ। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। Option number A is the right answer, Rampa विद्रोह 1916 में हुआ। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 20, 20 नंबर क्वेश्चन पर चर्चा करने से पहले मैं आप लोगों को फिर से याद दिलाना चाहूंगा कि अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज मेरे भाई, मेरे दोस्त जो भी हो, जल्दी से इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस जरूर कीजिए और वीडियो अच्छा लगे, क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो एक लाइक करके प्यारा से कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। कहता है खाली स्थान भारत के खिलाफत आंदोलन के नेता थे। कौन नेता भारत के खिलाफत आंदोलन के नेता थे? ऑप्शन ए है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी है महात्मा गांधी, ऑप्शन सी है इंदिरा गांधी, ऑप्शन डी है बाल गंगाधर तिलक। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। Option number B is the right answer, क्योंकि महात्मा गांधी भारत के खिलाफत आंदोलन के नेता थे। कौन? महात्मा गांधी भारत के खिलाफत आंदोलन के नेता थे। चलिए आज का सेट समाप्त होता है यहाँ पर, और वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।